दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर।
हाय फ्रेंड्स, SHAHEEN SCHOOL में आप सभी का इस्तकबाल है। You all are welcome to SHAHEEN SCHOOL KARAD। बच्चों, यहाँ बोर्ड पर, स्क्रीन पर एक पिक्चर दी गई है और साइड में एक वर्कशीट भी दी गई है। बच्चों, हमें अब क्या करना है, तो इस पिक्चर का ऑब्जर्वेशन करना है और उसी के साथ उस वर्कशीट में जो स्पेस है एम्प्टी, वहाँ पर करेक्ट प्रीपोजिशन को राइट करना है। तो चलिए फर्स्ट सेंटेंस रीड करते हैं। वो देखिए रेड रेक्टेंगल में, the cat is sitting dash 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 the chair. हम्म, तो चलिए अब हम इस पिक्चर का ऑब्जर्वेशन करते हैं। देखिए यहाँ पर इस पिक्चर में कैट कहाँ है? कैट चेयर पर, पर तो पर के लिए अंग्रेजी वर्ड क्या है बताइए? हाँ, ऑन, ओ एन ऑन। तो अब ये सेंटेंस कैसे बनेगा? देखिए, the cat is sitting on the chair. आई बात समझ में? तो चलिए अब दूसरा सेंटेंस लेते हैं। The books are dash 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 the table. अब उस पिक्चर को देखिए, उस पिक्चर में बुक्स दिखाए हुए हैं। वो बुक्स कहाँ हैं? टेबल पर। देखिए अभी हमने जो राइट किए थे ना, पर के लिए अंग्रेजी वर्ड क्या है? On, O N on. Very good. अब ये सेंटेंस कैसे बनेगा? The books are on the table. चलिए थर्ड सेंटेंस रीड करते हैं। The shoes are dash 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 the table. हम्म, तो ये देखिए शूज यहाँ पर हैं, कहाँ? इस टेबल के नीचे। तो के नीचे, इसके लिए अंग्रेजी वर्ड क्या है? के नीचे, इसके लिए under, U N D E R, under. Under यानी के नीचे। तो चलिए अब ये सेंटेंस कंप्लीट करते हैं। The shoes are under the table. Very good. Next sentence, the clock is dash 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 the table. ये देखिए क्लॉक, तो ये क्लॉक कहाँ पर है? टेबल पर। तो पर के लिए अंग्रेजी word O N on. Very nice. अब ये सेंटेंस इस तरह से बनेगा, the clock is on the table. Good. Next sentence, the dog is sitting dash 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 the box.
ये देखिए डॉग। अब ये डॉग कहाँ है? तो डॉग बॉक्स में, बॉक्स में या बॉक्स के अंदर। में और अंदर, इनके लिए अंग्रेजी वर्ड क्या है? I N इन। कौन सा वर्ड है? I N इन। अब ये सेंटेंस ऐसे बनेगा, the dog is sitting in the box. Next sentence, the table is dash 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 the chair and the box. ये देखिए टेबल। अब ये टेबल कहाँ पर है? इस डॉग और कैट के दरमियान। दरमियान, दरमियान के लिए अंग्रेजी वर्ड क्या है पता है आपको? चलिए बता देता हूं, बिटवीन। क्या है? Between. Spelling B E T W double E N, between. ये सेंटेंस इस तरह से बनेगा, the table is between the chair and the box. Next sentence, the chair is dash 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 the table. ये देखिए ये चेयर, तो ये चेयर कहाँ पर है बताइए आप? ये चेयर टेबल के पीछे, के पीछे है। तो अंग्रेजी में के पीछे के लिए कौन सा वर्ड है? बिहाइंड, बिहाइंड। तो चलिए सेंटेंस फिलअप करते हैं। अब ये सेंटेंस इस तरह से बनेगा, the chair is behind the table. बच्चों, आज हम जितने भी वर्ड्स रीड कर चुके हैं उन्हें आप लर्न कीजिए और ये जितने भी यहाँ पर सेंटेंस हैं अपने नोटबुक में राइट कीजिए। उसी के साथ हमारा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, शुक्रिया।